हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। वैसे तो मैंने इससे पहले आप लोगों को ये बात बताई थी कि ऐसा चीज़ डेफिनेटली भविष्य में यहाँ पे हो सकता है करके, एंड वही चीज़ अभी हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो आपके जितने भी डाउट्स रहेंगे, ठीक है, उनको भी मैं सॉर्ट आउट करने की कोशिश यहाँ पे इसी एक वीडियो में यहाँ पे करने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो स्टार्ट करेंगे कि बेसिकली टॉपिक क्या है। तो देखिए, आप सभी लोगों को पता ही है पीएम सूर्योदय योजना, इससे इससे रिलेटेड अनाउंसमेंट हम लोग को राम मंदिर के दिन ही देखने को यहाँ पे मिला था। फिर उसके बाद इस योजना का नाम यहाँ पे चेंज किया गया, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना करके किया गया, ठीक है। सो इस योजना के तहत आप सभी लोगों को पता ही है ROOFTOP SOLAR पावर से रिलेटेड ये योजना देखने को मिल रही है और 300 यूनिट बिजली आपको मुफ्त मिलेगी। जो भी इस योजना के तहत रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, एक करोड़ तक जो घर यहाँ पे रहेंगे उनको पहले यहाँ पे ये योजना का लाभ यहाँ पे मिलने वाला है। एंड बीच में सरकार ने नंबर्स भी जारी किए थे कि सिर्फ 20 दिन में ही कितने सारे लोगों ने क्या किया था, इसमें अप्लाई भी यहाँ पे किया था इस योजना का लाभ उठाने के लिए। इनफैक्ट सरकार ने ये भी कहा कि अगर आपने अभी तक इस योजना का लाभ नहीं उठाया है सो डेफिनेटली आप भी रजिस्टर यहाँ पे करवा लीजिए एंड आपको भी इस योजना का लाभ ज़रूर मिलेगा। सो डेफिनेटली ये जो योजना है ये ज़्यादा मतलब, देखा गया तो पॉपुलैरिटी के हिसाब से कौन से स्टॉक से रिलेटेड हम लोग को नाम देखने को मिलता था, IREDA. यस, IREDA की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये जो शेयर है इनके नाम से ही पता चल जाता है, इंडियन RENEWABLE ENERGY, ठीक है, इसी से रिलेटेड ये कंपनी यहाँ पे काम करती है। और ये कंपनी क्या है, एनबीएफसी, मतलब फाइनेंस वाली कंपनी है, लोन प्रोवाइड करती है। और किसको लोन प्रोवाइड करती है, ऐसे प्रोजेक्ट जो कि रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड काम करते हैं, ठीक है। तो ये भारत सरकार की ही कंपनी है, बच्चे बच्चे को यहाँ पे पता है, ठीक है। एंड इसी से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि पहले IREDA सिर्फ भारत सरकार के जो प्रोजेक्ट्स थे रिन्यूएबल सेगमेंट से रिलेटेड उनको फाइनेंस करता था, एंड बाद में उन्होंने कहा कि भाई हम तो रिटेल सेगमेंट में भी रिन्यूएबल एनर्जी के जो प्रोजेक्ट्स रहेंगे, जैसे कि अगर, अगर अभी की बात करें, जैसे कि आप चेक कर सकते हैं कंपनी के जो सीएमडी है उन्होंने भी कहा था कि ये जो पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना है, इस चीज़ के चलते भी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ROOFTOP SOLAR से रिलेटेड जो भी इस प्रोजेक्ट में यहाँ पे मतलब इसका लाभ उठाना चाहते हैं एंड फाइनेंसिस की ज़रूरत पड़ेगी, हम उनको फाइनेंस देने के लिए यहाँ पे रेडी है। सो जैसी अनाउंसमेंट हो गई, क्योंकि आपको पता है रिटेल सेगमेंट में एंटर करना ये काफ़ी अच्छा माना जाता है, ठीक है, क्योंकि मार्केट काफ़ी बड़ा होता है एंड अगर एनपीएस भी क्रिएट हो जाते हैं, लोन भी अगर डूब गया तो छोटा-छोटा लोन ही डूबता है, ठीक है। तो एक काफ़ी बड़ा एडवांटेज वाला पॉइंट हम लोग को देखने को मिल जाता है। एंड इसी से रिलेटेड मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि, अ, कौन सा IREDA वर्सेस IRFC की इन दोनों में से किस स्टॉक को खरीदे करके। ऑब्वियसली कोई रिकमेंडेशन वाली बात नहीं होती मेरे चैनल पे, मैं आप लोगों को लॉजिक बताता हूँ कि कौन सा स्टॉक ठीक रहेगा, बिकॉज दोनों एनबीएफसी है, ठीक है, एंड IREDA एंड IRFC दोनों ऑलमोस्ट सेम ही रेंज पे तभी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलते थे। तभी मतलब देखा गया तो आज भी ये वीडियो चैनल के ऊपर अवेलेबल है, तभी मैंने एक पॉइंट को कवर किया था। कौन सा? कि IRFC के पास एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। कौन सा? कि IRFC भी एनबीएफसी है, लोन प्रोवाइड करती है। एंड किसको लोन प्रोवाइड करती है? इंडियन रेलवेज को लोन प्रोवाइड करती है। इंडियन रेलवे को भी प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के लिए भाई पैसा तो चाहिए, ठीक है। सो वो ये फाइनेंस यहाँ पे प्रोवाइड यहाँ पे करवाती है। एंड इंडियन रेलवे में देखा गया तो यही एक कंपनी है दोस्तों जो सबसे ज़्यादा बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स को एंड मैक्सिमम फाइनेंस प्रोवाइड करती है। बट यही चीज़ अगर हम लोग IREDA के मामले में बात करें तो वैसा नहीं है, ठीक है। इस सेगमेंट में अगर देखा गया रिन्यूएबल एनर्जी सेगमेंट में फाइनेंस करने वाली IREDA एक अकेली कंपनी नहीं है। एंड यही चीज़ मैंने आप लोगों को तभी उस वीडियो में भी बताया था, आप चाहो तो उस वीडियो को देख सकते हो। रिस्क फैक्टर कह सकते हो या फिर डिसएडवांटेज कह सकते हो कि इस स्पेस में भविष्य में काफ़ी ज़्यादा हम लोगों को क्या होते हुए देखने को मिलेगा, कॉम्पिटिशन बढ़ते हुए देखने को मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटर्स यहाँ पे आ जाएंगे। एंड यही चीज़ हम लोग को अभी सच होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है कि ROOFTOP SOLAR से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, मतलब पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के चलते फाइनेंसेस से रिलेटेड अभी बैंक्स ने भी अनाउंसमेंट कर दिया है। यस, ऑफिशियल खबर सामने आ चुकी है कि बैंक्स में भी अगर आप जाओगे कि इस स्कीम के तहत आप लोगों को भी फाइनेंस यहाँ पे मिलेगा करके। मतलब पहले IREDA अकेला जो फाइट करता था, बैंक्स भी अभी हम लोग को इसमें एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो कौन कौन से वो बैंक है, क्या प्राइवेट बैंक है या फिर सिर्फ सरकारी बैंक है, ठीक है। तो सभी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे। बट उससे पहले ये सवाल हमेशा पूछा जाता है कि ये स्कीम के लिए मुझे अप्लाई करना है तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो ज़्यादा कुछ नहीं, चार ही चीज़ों को आप लोगों को कंप्लाई करने पड़ेगा। रूल नंबर वन कि भाई आप इंडियन सिटीज़न होने चाहिए, ठीक है। जो वीडियोस देख रहे होंगे सभी के सभी मैक्सिमम 99.999% इंडियन सिटीजन ही होंगे, ठीक है। विदेश से भी काफ़ी सारे लोग देखते हैं, कमेंट सेक्शन में लिखते भी हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर देखा गया तो भाई आपका खुद का घर होना चाहिए, घर को छत भी यहाँ पे होना चाहिए ताकि सोलार पैनल को भाई इंस्टॉल कर सके। अगर आपको रूफ ही नहीं है तो रूफ टॉप कैसे हो गया वो, ठीक है। तो ये भी पॉइंट होना चाहिए। देन उसी के साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन प्रॉपरली आप लोगों के पास यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। उसका सेटअप होना चाहिए, ऐसा नहीं कि सेटअप ही नहीं आपके पास एंड आप ROOFTOP SOLAR तो सेटअप कर लोगे तो इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से जनरेट होगी, तो ये एक है। एंड आखिरी फोर्थ पॉइंट कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपने और कोई सब्सिडी सोलार पैनल से रिलेटेड आपने अवेल की अगर होगी तो आप इनएलिजिबल हो जाओगे। तो ये चारों कंडीशन अगर फुलफिल हो जाती है तो आप इस स्कीम में क्या कर सकते हो, अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक पॉइंट हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों आ जाते हैं कौन से वो बैंक है भाई जो कि यहाँ पे अभी बता रहे कि हम भी यहाँ पे फाइनेंस प्रोवाइड करेंगे। तो S B I, State Bank of India, तो एस बी आई ने यहाँ पे बोल दिया है कि, अ, three kilowatt solar rooftop system अगर आप इंस्टॉल यहाँ पे करते हो तो हम फाइनेंस करने के लिए यहाँ पे रेडी है। कितने तक का फाइनेंस, तो आप यहाँ पे देख सकते हो नीचे लिखा हुआ है कितना, दो लाख तक का मैक्सिमम लोन अमाउंट वो देने के लिए यहाँ पे रेडी है। नेक्स्ट अगर देखा गया दोस्तों तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, ये भी सरकारी बैंक है, तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया भी बता रहा है भाई up to three kilowatt of a solar rooftop installation, इस चीज़, इस पर्पज़ के लिए अगर आप लोन लेकर यहाँ पे जाते हो तो आपको यहाँ पे छः लाख तक आप यहाँ पे देख सकते हो क्या करेंगे, या आपको मैक्सिमम लोन अमाउंट यहाँ पे प्रोवाइड करवा सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो पीएनबी, पंजाब नेशनल बैंक, मतलब अभी तक जितने भी बैंक है सभी सरकारी बैंक्स के नाम सामने आ रहे हैं। तो पीएनबी कह रहा है भाई टेन किलो वैट तक अगर आप ROOFTOP SOLAR इंस्टॉलेशन के लिए अगर जाते हो तो हम फाइनेंस देने के लिए यहाँ पे रेडी है। और कितना अमाउंट, तो ये भी कह रहे हैं भाई मैक्सिमम बताया जा रहा है दोस्तों, ठीक है, छः लाख मैक्सिमम, मिनिमम की बात नहीं हो रही है, ठीक है, मिनिमम और कम यहाँ पे हो सकता है, छः लाख के ऊपर नहीं देंगे। तो ये भी पॉइंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ऑब्वियसली बहुत सारे क्राइटेरिया होंगे, ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। मैं एक आपको जस्ट ओवरव्यू यहाँ पे करके दे रहा हूँ। नेक्स्ट अगर बात करेंगे चौथे नंबर का बैंक जो है कैनरा बैंक, इन्होंने भी अनाउंसमेंट कर दिया है। सो कैनरा बैंक भी कह रहा है भाई थ्री किलोवाट तक सोलर रूफटॉप्स इंस्टॉलेशन अगर आप करोगे तो हम कैनरा बैंक वाले भी आपको दो लाख तक यहाँ पे क्या करने वाले हैं, लोन का अमाउंट यहाँ पे प्रोवाइड करवा देंगे। एंड then अगर हम लोग बात करें आखिरी कोई बैंक है वो है Union Bank of India, again one सरकारी bank. So Union Bank of India की बात करें तो उन्होंने भी कहा है कि three kilowatt of solar rooftop installation के लिए हम लोग लोन देने के लिए यहाँ पे रेडी है। कितने का लोन है, तो इन्होंने भी समवेयर अराउंड दो लाख तक का लोन का अनाउंसमेंट यहाँ पे कर दिया है। मैक्सिमम अमाउंट की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ। सो देखा गया दोस्तों तो ये पांच बैंक अभी हम लोग को मार्केट में सोलर रूफटॉप से रिलेटेड फाइनेंस करते हुए देखने को मिलने वाले, लोन प्रोवाइड करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो डेफिनेटली इन पांच बैंक्स को भी आप चाहो तो अपनी साइड से स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। सो एस बी आई अगर देखा गया तो यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है काफ़ी पॉपुलर यहाँ पे चलता ही है। Then अगर देखा गया तो Central Bank of India, so कैसा रहा इनका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न, तो आप देख सकते हैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न इतना तो कुछ खास नहीं है। एस बी आई का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आप देख सकते हो, कैसे भी हो रेंगते रेंगते but at least left to right at least ऊपर तो यहाँ पे जा रहा है। नेक्स्ट अगर देखा गया तो what about P N B, P N B भी मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो कुछ इतना खास नहीं, कंसिस्टेंसी नज़र ही नहीं आती है। एंड नीरव मोदी जो स्कैम यहाँ पे हुआ था उसके बाद तो पी एन बी की तो कमर ही टूट चुकी थी, ठीक है, लिटरली पचास रुपये के आसपास आया था स्टॉक एंड उसमें तो कोविड का भी तड़का लग गया तो बीस रुपये के आसपास ही स्टॉक यहाँ पे आ चुका था। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें Canara bank, so what about Canara bank, ये भी कुछ वैसा ही है, फ्लैटिश परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा है, अभी जाके थोड़ा बहुत रिकवरी यहाँ पे हुई है। बट लॉन्ग रेंज की अगर हम लोग बात करें तो एसबीआई का जैसा चार्ट पैटर्न है वैसा किसी भी सरकारी बैंक का चार्ट पैटर्न अभी तक नजर नहीं आ रहा है। एंड आखिरी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया भी आप देख सकते हो, कुछ खास चार्ट पैटर्न यहाँ पे नजर नहीं आ रहे। सालों साल से इनके जो परफॉर्मेंस है वो एक एज अ इन्वेस्टर के लिए वेल्थ डिस्ट्रक्शन का ही काम करते हुए यहाँ पे आ चुके हैं। हाँ, बट इनमें एक कॉमन चीज़ है, कौन सी, कि अगर आप पिछला एक साल का डेटा देखोगे, कितना वन ईयर का डेटा, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने दिया है forty six percent, Central Bank of India का वन फिफ्टी टू, पीएनबी का वन सेवेंटी, कैनरा बैंक का one zero six and Union Bank of India का वन थर्टी एट। मतलब हम, हम कह सकते हैं कि एक साल में, पिछले एक साल में इन्होंने अपने निवेशकों को काफ़ी अच्छे रिटर्न्स यहाँ पे दिए हैं। बट वही चीज़ चेंज हो जाती है जब हम लोग पाँच साल का डेटा यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। तो पाँच साल में अगर आप चेक करोगे तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने क्या किया, पैसा डबल करके दिया है। Central Bank of India sixty percent only, P N B twenty eight percent only, Canara bank somewhere around double hundred and fifty four percent Union Bank of India यहाँ पे दे रहा है। मतलब क्या है, सिर्फ एस बी आई ऐसा है जो कि कंसिस्टेंसी के साथ लॉन्ग रेंज में भी निवेशकों को अच्छे रिटर्न्स दे रहा है। बाकी ये जो बैंक्स है वो तो ऐसा है कि आप बॉटम पकड़कर टॉप कैलकुलेट कर लो तो आपको अच्छे रिटर्न्स नजर आएंगे, एकदम ही लॉन्ग रेंज में जाएंगे तो इतना कुछ खास रिटर्न्स इन चारों बैंक्स ने भी अपने शेयर होल्डर को कमा के नहीं दिया है। सो ये भी पॉइंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। So State Bank of India ही इसमें हम लोग को एक अच्छी बैंक नजर आती है, ये कोई रिकमेंडेशन की बात नहीं है, परफॉर्मेंस के हिसाब से बात यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ। Then दोस्तों नेक्स्ट इमीडिएटली क्वेश्चन आपके दिमाग में आएगा ही आएगा, कौन सा, कि बॉस अभी IREDA का क्या होगा, क्या IREDA का अभी हम लोग बोल ले गेम ओवर करके, अरे भाई ऐसा बिल्कुल भी यहाँ पे होता नहीं है। क्यों? अरे भाई इतना बड़ा मार्केट है, ठीक है, इंडिया इतना बड़ा मार्केट है, ऐसा एक कोई प्लेयर आ गए, दो प्लेयर आ गए, इसके चलते कोई ख़त्म नहीं होता है, ठीक है। एंड फाइनेंस सेक्टर तो काफ़ी बड़ा है, ठीक है। तो अगर आपके दिमाग में ये चल रहा है कि इस चीज़ के चलते गेम ओवर हो जाएगा IREDA का, तो ऐसा बिल्कुल भी होने वाला नहीं है। हाँ, ये बात कड़वी सच्चाई है कि कॉम्पिटिशन बढ़ेगा, ठीक है। अगर पहले दस क्लाइंट अगर IREDA के पास ही जाने वाले थे तो क्या पता पाँच ही चले जाए, क्या पता चार ही चले जाए, ठीक है। तो ये ज़रूर हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। बट इसका अर्थ ये नहीं कि सीधा मतलब दी एंड ही बोल दो कि सब कुछ ही खत्म हो गया करके, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। IREDA भी देखा गया तो ये भी सरकारी कंपनी, इस पॉइंट को भी आप लोगों ने नोट करना है। मैं बार बार सरकारी कंपनी इसलिए बोलता हूँ बिकॉज हम इलेक्शन के पीरियड में चल रहे हैं। एक बार इलेक्शन का पीरियड खत्म हो गया उसके बाद भी मैं कहूँगा ही सरकारी कंपनी है, बट हाँ इलेक्शन वाला फिर ये जो टोन है वो आप लोगों को नज़र यहाँ पे नहीं आएगा। सो आशा करता हूँ दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि इस सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन बढ़ने वाला है। एंड बिटवीन द लाइन्स क्या है दोस्तों कि ये तो पाँच ही सरकारी बैंक्स हो गए, और भी तो है भाई, और एन बी एफ सीज भी तो है, तो वो भी आएंगे, ठीक है, प्राइवेट प्लेयर भी आ जाएंगे, ठीक है। तो कंपटीशन तो भाई ज़बरदस्त यहाँ पे बढ़ने वाला है। एंड इतिहास गवाह है कि प्राइवेट प्लेयर्स ने हमेशा क्या किया है, अच्छी तरीके से पब्लिक सेक्टर कंपनीज का मार्केट कैप्चर किया है, ठीक है। क्विक डिसीजंस होते हैं, फटाफट डिसीजंस लेते हैं, ठीक है। तो इसी चीज़ के चलते हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला कि प्राइवेट प्लेयर्स हमेशा सरकारी कंपनीज को ओवर पावर यहाँ पे कर लेते हैं। इतिहास तो ऐसा रहा है, आगे क्या होता है वो तो देखने वाली बात होगी। तो अभी तक तो प्राइवेट प्लेयर हम लोगों को कोई देखने को नहीं मिल रहा है, बट भविष्य में तो ये भी चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को जरूर मिलेगी। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।